हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से class 10th science का फोर्थ चैप्टर, जिसका नाम है कार्बन एवं उसके यौगिक। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम इसी चैप्टर के बारे में स्टडी करेंगे और समझेंगे कि कार्बन क्या होता है, कार्बन का प्रतीक क्या होता है, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है और ये कार्बन किन किन तत्वों से मिलके अपना कंपाउंड बनाता है। जैसे कि यहाँ पे एथेन, मीथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन और बहुत से ये अपना यौगिक बनाता है। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम इसी चैप्टर के बारे में स्टडी करेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना। उसके पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन भी प्रेस जरूर कर देना। इसके पहले हमने चैप्टर 3 तक बहुत ही अच्छे ढंग से कवर करवा रखा है। अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखें तो एक बार लिंक चेक कर लेना या आपको प्लेलिस्ट में उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक ना। तो समझते हैं कार्बन एवं उनके यौगिक। तो सबसे पहले बात आई है किसकी, तो कार्बन की, ठीक। तो कार्बन क्या है, मैंने जब भी धातु और अधातु वाला चैप्टर बताया था तो उसमें मैंने बताया था कि कौन सी धातुएँ धातु है और कौन सा एलिमेंट अधातु है और कुल कितने एलिमेंट है, ये भी मैंने बताया था, ठीक ना। तो टोटल 108, सॉरी यहाँ पे 118 एलिमेंट है और उसमें से 91 क्या है तो मेटल है और बाकी सब नॉन मेटल और मेटलाइड्स है। उसमें कार्बन क्या है तो एक नॉन मेटल है। कार्बन क्या है भाई, तो कार्बन एक अधातु है जिसका प्रतीक कैपिटल सी है, स्मॉल सी नहीं कैपिटल सी। तो कार्बन एक अधातु है। अधातु मतलब नॉन मेटल। नॉन मेटल कहने का मतलब क्या हुआ, तो ये किसी भी या क-, किसी भी प्रकार की धा-, धारा का ये प्रवाह अपने में से नहीं होने देगा, इजी तरीके से, समझ गए। उसे हम क्या बोलते हैं, अधातु बोलते हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि सर्वतोमुखी तत्व कार्बन भूपर्पटी में खनिजों के रूप में 0.02% तथा वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में ये 0.03% प्रेजेंट है, उपस्थित है। भूपर्पटी मतलब जमीन के अंदर खनिज के रूप में ये 0.02% के रूप में अवेलेबल है, जबकि वायुमंडल में, किसमें, वायुमंडल में ये कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में ये 0.03% उपस्थित है या प्रेजेंट है। और सभी सजीवों जैसे पौधों एवं जंतुओं में, ठीक ना, सभी सजीव कहने का मतलब पौधे हो गए, चाहे जंतु हो गए, चाहे जीव हो गए, मनुष्य हो गए, का जो शरीर होता है कार्बन यौगिकों का बना होता है। किसका बना होता है बच्चा, कार्बन यौगिकों का।
ठीक, इसी कार्बन कंपाउंड के वजह से ही हमारा शरीर बना होता है। किसी भी पौधे का बोल लो या किसी भी जीव जानवर का बोल लो, समझ में आ गया। अब हम यहाँ पे समझेंगे अगला टॉपिक, कार्बन में सहसंयोजी आबंध, यानी कि कार्बन कितने तरीके से ये बॉन्ड बनाता है, ठीक ना। तो सिंगल बॉन्ड भी बनाएगा, डबल बॉन्ड भी बनाएगा और ये कार्बन ट्रिपल बॉन्ड भी बनाएगा, ठीक ना। तो हम आगे इसको बहुत ही डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले कार्बन की जो परमाणु संख्या होती है ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है जानना। तो कार्बन की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो छः होती है। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने का तरीका, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को हम लिखते हैं सी सिक्स इस तरीके से। अब देखो इस सिक्स को हम चार भाग में डिवाइड करेंगे। जैसे मान लो जो कक्ष होते हैं, वर्ग होते हैं, उसके हिसाब से तो कितने कक्ष होते हैं? चार, के एल एम एन। कौन कौन से? के एल एम एन। तो कोई कक्षा भी होता है और उपकक्षा भी होता है, तो उसके बारे में हम जब पीरियोडिक टेबल पढ़ेंगे तो उसमें हम बताएंगे बहुत ही विधिवत तरीके से। तो यहाँ पे कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना हो जाएगा? तो के में सबसे जो पहला कक्षा उसमें दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे और बाकी जो भी यहाँ पे कक्षा है उसमें बचे हुए इलेक्ट्रॉन भर जाएंगे। तो एल को भरने के लिए आठ यहाँ पे आवश्यकता पड़ता है, लेकिन यहाँ पे आठ से कम है, यहाँ पे चार ही भर दिया जाएगा। तो इस तरीके से कार्बन का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा टू एंड फोर होगा। तो टू जो होगा के कक्षा में भरेगा और एल जो होगा चार जो होगा चार इलेक्ट्रॉन एल कक्षा में भरेंगे। समझ में आ गया। अब हम ये समझेंगे कि जो ये कार्बन है उत्कृष्ट गैस विन्यास कैसे प्राप्त करता है, ठीक, इसको हम ध्यान से समझते हैं। तो यहाँ पे कार्बन क्या है? चतुसंयोजी है। कार्बन क्या है? चतुसंयोजी। चतुसंयोजी मतलब इसके बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है। तो कार्बन ना तो चार इलेक्ट्रॉन खोकर, यानी कि सी फोर प्लस धनायन, खोने का मतलब क्या हुआ? सी के ऊपर चार प्लस, ये होता है खोना, किसी को ये दे सकता है, पॉजिटिव रहेगा तो। लेकिन सी अगर फोर माइनस हो जाएगा तो ये चार इलेक्ट्रॉन लेगा, ऋणायन इसे बोलेंगे। तो समझो कार्बन चतुसंयोजी है, कार्बन न तो चार इलेक्ट्रॉन खोकर और न ही चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर आयनिक आबंध बनाता है। समझ में आ रहा है? ये ना तो चार इलेक्ट्रॉन त्याग सकता है, ना ही चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकता है, और ना ग्रहण करके ना त्याग कर ये अपना बॉन्ड बनाएगा, बल्कि ये अपना बॉन्ड एक अलग तरीके से बनाता है। किस तरीके से समझते हैं? चार अतिरिक्त इलेक्ट्रॉनों को धारण करना कार्बन के लिए अत्यंत कठिन है। कार्बन द्वारा चार इलेक्ट्रॉन खोने के लिए अत्यधिक एनर्जी की आवश्यकता होगी।
समझ पा रहे हैं? या तो चार इलेक्ट्रॉन खोने के लिए या चार इलेक्ट्रॉन पाने के लिए इसको हमेशा हाई लेवल एनर्जी आवश्यकता होगी। इसीलिए कार्बन अपने अन्य परमाणु अथवा अन्य तत्वों के परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों के साथ साझेदारी नहीं करता है और नहीं करता है और नहीं आबंध बनाता है। जब साझेदारी नहीं करेगा तो आबंध बनेगा कैसे? नहीं बनेगा। समझ में आ रही इतना बात? तो एक ही प्रकार या विभिन्न प्रकार के परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से बने आबंध को सहसंयोजी आबंध कहते हैं। अब उसमें पूछेगा ये कैसा आबंध है, सहसंयोजी है कि सहसंयोजी आबंध नहीं है? तो सहसंयोजी आबंध मतलब एक ही प्रकार के या विभिन्न प्रकार के परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से बने आबंध को, बने बॉन्ड को हम क्या बोलेंगे? सहसंयोजी आबंध बोलेंगे। समझ में आ गया? अगला टॉपिक समझते हैं। पॉइंट क्या दिया गया है कि कार्बन के अतिरिक्त परमाणु हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और क्लोरीन भी इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से आबंध बनाते हैं। जो कार्बन के अतिरिक्त जो परमाणु है, कार्बन के, जैसे मान लो हाइड्रोजन के, ऑक्सीजन के, नाइट्रोजन के, क्लोरीन के, तो ये सभी क्या करते हैं, अपने से बॉन्ड नहीं बनाएंगे, सेम परमाणु से नहीं बनाएंगे, किसी दूसरे के साथ अपना आबंध बनाएंगे, बॉन्ड बनाएंगे। जैसे मान लो यहाँ पे एच टू ओ, तो हाइड्रोजन जो होगा अपने से नहीं बनाएगा, ये इस ऑक्सीजन के साथ ये बॉन्ड बनाएगा। जैसे मान लो सी एच फोर, तो सी क्या करेगा, इस चार एच के साथ अपना आबंध बनाएगा, बॉन्ड बनाएगा। समझ पा रहे हो? इसको अभी आगे समझते हैं बढ़िया से। जैसे मान लो यहाँ पे हाइड्रोजन दिया गया है एच टू, अब जो एच टू है ये क्या करेगा भाई, इसके पास कितने परमाणु हैं, तो दो हाइड्रोजन के परमाणु हैं। एच टू मतलब हाइड्रोजन के दो परमाणु। अब इसमें बॉन्ड कैसे बनेगा भाई, तो ये आपस में जब आएंगे, एच टू का परमाणु एक और इस एच टू, इस एच का परमाणु एक, ये दो मिल के कोष को पूरा कर देंगे के वाले को। अब जब के वाले को पूरा करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक ओवरलैप हो जाएगा। समझ पा रहे हो? तो इस तरीके से इनमें एक बांड हो गया, एक एक इलेक्ट्रॉन मिल के दे रहे हैं तो एक बांड बनेगा, सिंबल, सिंग, सिंगल बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड? Single bond. जब एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करेंगे तो सिंगल बॉन्ड, जब डबल डबल इलेक्ट्रॉनों की साझा करेंगे तो डबल बॉन्ड, ऐसे ही ट्रिपल इलेक्ट्रॉनों की साझा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ट्रिपल बॉन्ड। समझ पा रहे हो? इस तरीके से, तो इस तरीके से hydrogen H single bond H hydrogen परमाणुओं के बीच ये बॉन्ड बनेगा। और यहाँ पे क्या दिखाया गया है, तो साझेदारी इलेक्ट्रॉनों का जोड़ा, इलेक्ट्रॉन के यहाँ पे जोड़ा दिखाया गया है कि टू इलेक्ट्रॉन आएंगे, मिलेंगे और यहाँ पे क्या बन जाएंगे, एक एच टू अणु बना लेंगे। समझ पा रहे हो? इसी तरीके से हम समझते हैं अगला यहाँ पे एग्जाम्पल ओ टू का, ऑक्सीजन का। तो ऑक्सीजन भी सेम वही प्रोसेस अपनाएगा। कैसे? तो ऑक्सीजन का कितना होता है भाई लास्ट में, तो छः, आठ होता है ना। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? आठ। अब आठ का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करो तो क्या हो जाएगा? आठ ऑक्सीजन ओ एट बराबर क्या हो जाएगा? टू इंटू सी, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे लास्ट में कितना बचा? एल वाला कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन। अब ये छः इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे? ये तो त्याग नहीं कर सकते हैं, इनको इलेक्ट्रॉन चाहिए। इनको अगर दो इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा तो ये कोष क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा एल वाला। समझ पा रहे हो? सबसे पहले ये समझो कि कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन फुल हो सकते हैं। तो देखो मैंने चार कक्षा बताया, सबसे पहले के, फिर एल, फिर एम, फिर एन। तो के में, के कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो, एल कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या एट और एम कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या सोलह और एन कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या बत्तीस। इस तरीके से। तब ऑक्सीजन के लास्ट में कितना बन रहे हैं भाई? छः बन रहे हैं। तो अब ये छः क्या करेंगे, इनको दो इलेक्ट्रॉन अगर दे दोगे तो एल वाला कक्षा क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा, अगर इसमें आठ आ जाएगा तो। अब ये इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, कैसे चाहिए तो इसको समझते हैं। अब यहाँ पे देखो ऑक्सीजन के यहाँ पे छः परमाणु और यहाँ पे ऑक्सीजन के छः परमाणु, ये क्या करेंगे? अब ये ऐसा करेगा कि ये जो ऑक्सीजन का परमाणु है ये दो इलेक्ट्रॉन बोलेगा ना कि भाई दो इलेक्ट्रॉन हमसे आप साझा कर लो, ठीक, दो इलेक्ट्रॉन दे के हम क्या कर देते हैं, कोष को पूरा कर देते हैं, आठ उसको बना लेते हैं। तब ये क्या करेगा, इसमें दो इलेक्ट्रॉन देगा और ये भी दो इलेक्ट्रॉन देगा और यहाँ पे देखो क्या हो गया, चार। तो इस तरीके से हमारा कोष क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। और यहाँ पे साझेदारी इलेक्ट्रॉनों के दो जोड़े बन गए। जब दो जोड़े बन गए तो ऑक्सीजन के यहाँ पे क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड। इस प्रकार ऑक्सीजन परमाणुओं के बीच डबल बॉन्ड बन गया, द्वि आबंध बोलते हैं हिंदी में। समझ में आ गया। अब इसी प्रकार हम अगला देखते हैं, नाइट्रोजन का भी देख लेते हैं। तो नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन के अंतिम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, पाँच। तो ये पाँच इलेक्ट्रॉन ये और पाँच इलेक्ट्रॉन ये। अब देखो मैंने क्या बोला कि एल वाले में के में दो और एल में कितने, आठ, इसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन है। अब इसको अगर तीन, ये या तो अगर पाँच इलेक्ट्रॉन किसी को दे देगा तो अब ये कोष पूरा हो जाएगा, नहीं तो या तो तीन इलेक्ट्रॉन इसको मिल जाए, ठीक, इसको मिल जाए। तो तीन इलेक्ट्रॉन देने के लिए क्या करेंगे, आपस में तीन इलेक्ट्रॉन के साझा करेंगे इस तरीके से। अब तीन तीन इलेक्ट्रॉन दे करके अपना एक बॉन्ड पूरा करेंगे। इस प्रकार नाइट्रोजन और नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड बनाएंगे। नाइट्रोजन के परमाणु क्या करेंगे, आपस में क्या करेंगे, ट्रिपल बॉन्ड बनाएंगे। समझ में आ गया। अब हम इसी तरीके से जल में देखते हैं, एच टू ओ में देखते हैं।
अब देखो एच टू ओ में अलग अलग तत्व आ गए, हाइड्रोजन आ गया, ऑक्सीजन आ गया और यहाँ पे हाइड्रोजन आ गया। तो हाइड्रोजन कितना होता है, एक होता है इसके, इसमें भी एक होता है, लेकिन ऑक्सीजन में कितने हो जाएंगे भाई अंतिम कोष में, तो छः इलेक्ट्रॉन। अब ये ऑक्सी, ये ऑक्सीजन कर, क्या करेगा कि बाबू ऐसा काम करो, तुम तो हमको हमसे ले नहीं पाओगे, तुम अपना वाला ही इलेक्ट्रॉन हमको दे दो और मैं अपना क्या कर रहा हूँ, एक बॉन्ड बना लूँगा। तो इससे भी बोलेगा एक इलेक्ट्रॉन दे दो और इससे भी बोलेगा एक इलेक्ट्रॉन दे दो, और ये अपना कोष पूरा कर लेगा। जैसे मान लो के एल एम एन, तो कितना होता है, इसमें टू होता है, इसमें एट होता है, तो एट तो इसके पास है नहीं, इसके पास कितना है, सिक्स ही है। अब जब सिक्स है लेकिन एट करने के लिए इसके पास कितना इलेक्ट्रॉन का हो सकता है, दो, और दो इससे एक, एक इससे ले लेगा, एक इससे ले लेगा और एक इससे ले लेगा, तो दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, तो लास्ट वाला में कितना आ जाएगा, आठ। इस तरीके से इसका कोष पूरा हो जाएगा। तो अपनी एनर्जी को फुल करने के लिए इससे एक एक इलेक्ट्रॉन उधार ले लेगा। इसको हम किस तरह से बनाएंगे, यहाँ पे देखो एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दिखाया गया है, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन के एक इलेक्ट्रॉन से साझा किया, ऑक्सीजन के एक इलेक्ट्रॉन से साझा किया। इस प्रकार एच सिंगल बॉन्ड ओ फिर सिंगल बॉन्ड एच, इस प्रकार हमारा एच टू ओ इस तरीके से बॉन्ड बनाएगा। या आप इस तरह से भी कर सकते हो, एच ठीक, यहाँ पे ओ यहाँ पे कर दो, ये एच और यहाँ पे एच, किसी भी तरीके से आप डिनोट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि बस खाली आप लीनियर लाइन में ही दिखाओगे। तो समझ में आ गया, इस तरीके से हम बॉन्ड बनाएंगे। इसकी जानकारी और भी अच्छे तरीके से लेंगे, आगे लेंगे। तो अगला हमारा जो टॉपिक होगा सहसंयोजी यौगिकों के भौतिक गुण। तो इस टॉपिक के बारे में हम अगले सेशन के माध्यम से चर्चा करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।